Hi everyone, this is Jaya Karamchandani. Welcome to Invincible Passion Talk Show. आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि लोशु ग्रिड क्या है और लोशु ग्रिड से आप क्या-क्या जान सकते हैं। अब जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जब कभी आपको लोशु ग्रिड बनाना हो तो आपको अपने जन्म तिथि से कुछ यूँ अंक लिखने पड़ेंगे। अब हर अंक कुछ कहता है, लेकिन आज पहले यूँ समझिए, जब कभी आप अपना लोशु ग्रिड बनाते हैं तो लोशु ग्रिड के ऊपर वाले हिस्से में ये अंक आते हैं चार नौ दो, नीचे बीच वाले में आएँगे तीन पाँच सात, नीचे आएँगे आठ एक छह। ये चार अंक आपकी संपत्ति और प्रॉस्पेरिटी को बताता है। ये नौ अंक आपके नाम और शोहरत को बताता है, और ये अंक दो आपकी शादी, आपकी खुशियाँ, आपके रिलेशनशिप्स के बारे में बताता है। ये अंक सात बताता है कि आपकी क्रिएटिविटी और आपके बच्चों के बारे में, और ये पाँच अंक यूँ कहूँ तो घर का मध्य भी बताता है, आपकी हिम्मत को बताता है, आपका केंद्र, आपकी पीठ और आपके पेट को भी बताता है। अंक तीन ये आपके परिवार को बताता है, आपकी सेहत के बारे में बताता है। और अंक आठ ये आपकी नॉलेज, आपकी पढ़ाई, आपकी शिक्षा उसके विषय में बताता है। अंक एक ये आपके करियर के बारे में बताता है, है ना इंपॉर्टेंट टॉपिक। और ये अंक छह बताता है कि लाइफ में जब आपको सपोर्ट चाहिए होती है, आपको मिलती है या नहीं, लोग आपकी मदद को आते हैं या नहीं, या वो मदद आपको ईश्वर से भी कब कैसे मिलती है, आपकी स्पिरिचुअलिटी, धर्म के बारे में भी बताता है, आपके फॉरेन ट्रैवल्स के बारे में भी। तो अंक चार आपकी संपत्ति को बताता है। अब जब कभी आपको अपना लोशु ग्रिड बनाना हो तो आपको करना क्या है, जैसे कि एग्जाम्पल में आप देख रहे हैं, मैंने जेफ बेजोस की जन्मतिथि ली है, उनकी जन्मतिथि है बारह जनवरी 1964। तो जन्मतिथि में जो अक्षर आए हों, जो नंबर्स आए हों, आप उनको इसी टेबल के हिसाब से आप लिखें। पर अगर आपकी जन्मतिथि के दो अंक हैं तो उनको आप जोड़कर सिंगल डिजिट में भी ले आएँगे। जैसे जेफ बेजोस का जन्म बारह तारीख को है तो उनके जन्मतिथि में एक आया तो मैंने यहाँ एक लिख दिया, दो आया तो यहाँ पे हमने दो लिख दिया, लेकिन इस बारह को जोड़ा तो आया तीन, तो यहाँ पे ये तीन लिख दिया। जनवरी पहला महीना है तो उसका भी एक आ गया, हमने एक यहाँ लिख दिया। उसके बाद अगर आप इनके साल को जोड़ें, उसमें 1964 में एक और एक आया है तो हमने एक यहाँ पे भी लिख दिया। नौ आया है तो नौ यहाँ पे आ गया, छह आया है तो छह यहाँ आ गया, चार आया है तो चार। अब जैसे यहाँ पे चार आया है, जिस जगह हमने चार लिख दिया, लेकिन इनकी पूरी जन्मतिथि को हमने जोड़ा तो आया छह।
तो यहाँ पे एक बार और हमने छह लिख दिया। तो अब आप ध्यान दें इस बात को कि आप जब अपनी जन्म तिथि से लोशु ग्रिड बनाएँगे तो आपको यूँ ही अपनी देखें कि आपकी जन्मतिथि क्या है और उस जन्मतिथि के अनुसार आपके कौन से अंक आए हैं। अब इन अंकों का मतलब क्या हुआ? तो मान लें ऊपर वाला जो ये रो है, ऊपर के जो ये तीन अंक हैं, चार नौ दो, ये मान लें कि किसी व्यक्ति का सिर है, यानी ये अंक अगर किसी के जन्म तिथि में देखें तो आप समझ लें ये व्यक्ति दिमाग से कितना इंटेलिजेंट है, दिमाग से काम ज़्यादा करता है। अगर किसी की जन्मतिथि में आप ये तीन पाँच सात देख ले तो मान ली ये व्यक्ति दिल से ज़्यादा सोच के काम करता है, इमोशनल होगा। यहाँ दिमाग से ज़्यादा काम करते हैं क्योंकि लॉजिकल है। अगर किसी के में आठ एक छह देखें तो मान लें ये व्यक्ति मेहनती ज़्यादा है, काम करने में, कर्म करने में ज़्यादा विश्वास रखता है। अब अगर आप जेफ बेजोस की जन्मतिथि देखें तो आप तुरंत समझ गए कि चार नौ दो है, तो ये व्यक्ति दिमाग से बहुत स्मार्ट है, इंटेलिजेंट है और दिमाग का ज़्यादा उपयोग करता है। तीन है, बीच में ये पाँच नहीं आया, सात नहीं आया, तो ये व्यक्ति कितना इमोशनल होगा, दिल से कम, दिमाग से ज़्यादा और लॉजिक से ज़्यादा सोचता है। अब ये व्यक्ति यहाँ आठ एक छह में आठ नहीं आया, पर अंक एक तीन बार आया है, छह दो दफा आया है। इस वीडियो में आज इस बात पे चर्चा नहीं करेंगे कि अंक आपका एक बार आया है या वो अंक कितनी दफा। ये मान लें अगर किसी व्यक्ति के लोशु ग्रिड में वो अंक नीचे के आ गए तो मतलब वो मेहनती भी है, काम करने में भरोसा रखते हैं। तो ऐसा व्यक्ति आप ये नहीं कहेंगे कि आलसी है, ऐसा व्यक्ति मेहनत भी करता है, शारीरिक फ़िज़िकल हार्डवर्क भी करता है। तो अब अगर आपको कभी किसी के विषय में जानना हो कि भाई उसके लोशु ग्रिड से कि वो दिमाग से ज़्यादा सोच के काम करता है या दिल से ज़्यादा सोचता है या शारीरिक श्रम ज़्यादा करता है, तो ये व्यक्ति दिमागी तौर से बहुत स्मार्ट होगा, सोच समझ के काम करता है और मेहनत, शारीरिक श्रम भी यानी फिजिकली भी अपने काम में इन्वॉल्व रहता है। तो आज ये लोशु ग्रिड का वीडियो था, इस विषय पर आपसे चर्चा करनी थी कि जब आप अपनी लोशु ग्रिड बनाएँ तो वो लोशु ग्रिड क्या है और लोशु ग्रिड के ये रोज क्या कहते हैं। अगले वीडियो में आपसे बात करूँगी कि अगर ये लाइन क्या कहती है, चार तीन आठ नौ पाँच एक दो छह दो सात छह। चलिए आप अपना ग्रिड बनाइए, मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपके अंकों में कौन से अंक हैं और या आपकी मेहनत, आप फिजिकली ज्यादा मेहनत करते हैं या दिल से कैसे हैं। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अगले हफ़्ते आपसे लोशु ग्रिड के विषय में कुछ नई बातों के बारे में भी ज़िक्र करूँगी। इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे अपने कमेंट जरूर शेयर करें। Take care.